Good morning students. Today I am going to teach you chapter money. हमने अपने पिछले वीडियो में भी कौन सा चैप्टर पढ़ा था? मनी। बट उसमें हमने क्या पढ़ा था हमारे प्रीवियस वीडियो में? राइटिंग मनी। तो आज भी हम इस वीडियो में क्या पढ़ेंगे? राइटिंग मनी मीन्स हम मनी को कैसे लिखेंगे। तो हमने उस वीडियो में क्या लिखा था? वर्ड्स में लिखना सीखा था। अब हम इस वीडियो में क्या करेंगे? फिगर्स में लिखेंगे। हमने उस वीडियो में क्या किया था? वर्ड्स में वर्ड्स में लिखा था। और इस वीडियो में हम क्या लिखना सीखेंगे? फिगर्स में। तो ठीक उसी तरीके से ही करना है, बट उसमें क्या दिया गया था? फिगर्स दिया गया था और वर्ड्स में लिखना था। इसमें हमें वर्ड्स दिया गया है, हमें किसमें लिखना है? फिगर्स मीन्स नंबर में लिखना है। ठीक है, तो आपको क्या करना होगा इसे समझने के लिए? आपको इस वीडियो को क्या करना होगा? ध्यान से देखना होगा, सुनना होगा कि मैं इस वीडियो में आपको क्या बता रही हूँ और क्या समझा रही हूँ और कैसे समझा रही हूँ। तो जब तक आप ध्यान से देखेंगे नहीं, सुनेंगे नहीं, तब तक आपकी समझ में भी कुछ भी नहीं आएगा। तो इसलिए आपको समझने के लिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ। तो आपको भी क्या करना होगा, इस वीडियो को ध्यान से देखना होगा और समझना होगा। तो आज का हमारा टॉपिक है राइटिंग मनी। हमने प्रीवियस वीडियो में भी राइटिंग मनी पढ़ा था, बट उसमें हमने वर्ड्स में लिखना सीखा था। आज हम इस वीडियो में फिगर्स में लिखना सीखेंगे। तो यहाँ पे एग्जाम्पल्स आपको दिख रहे हैं, तो मैं ये एग्जाम्पल्स को वन बाय वन आपके सामने सॉल्व करूँगी, जिससे आपको समझने में आसानी होगी। तो इसलिए अब हम क्या करेंगे, ये एग्जाम्पल्स को वन बाय वन सॉल्व करेंगे। तो अब मैं सॉल्व करने जा रही हूँ, तो आपको भी क्या करना होगा, इस वीडियो को ध्यान से देखना स्टार्ट करना होगा और मैं क्या बता रही हूँ ये भी सुनना, अच्छे से सुनना पड़ेगा। तो ठीक है, हमारा पहला एग्जाम्पल क्या है यहाँ पे लिखा हुआ, वन ट्वेंटी रुपीज़ एटी फाइव पैसे। मीन्स वन ट्वेंटी क्या दिया है, रुपीज़ दिया है, और एटी फाइव क्या दिया है, पैसे। तो इसे कन इसे लिखने में बहुत ही आसान है। क्या करना है, रुपीज़ क्या है वन ट्वेंटी और पैसे क्या है एटी फाइव। तो हम कैसे लिखेंगे, यहाँ पे रुपीज़ का पहले ऐसे साइन लगाएंगे, ये लिखेंगे रुपीज़ हो गया ये हमारा, और ये क्या है वन ट्वेंटी, क्या है वन ट्वेंटी क्या है रुपीज़ है। फिर पैसे लिखने से पहले हम यहाँ पे क्या लिखाएंगे, एक पॉइंट लगा देंगे। फिर उसके बाद हम क्या लिखेंगे यहाँ पे एटी फाइव। इस पॉइंट के बाद जब हम नंबर लिखते हैं तो वो ऑब्वियसली क्या कहलाता है, पैसे। और पॉइंट के जो पहले नंबर लिखा लिखते हैं हम उसे, वो क्या कहलाता है, रुपीज़। मैंने आपको अपने प्रीवियस वीडियो में आपको बताया ही था कि आपको कैसे लिखना है उसे वर्ड्स में।
तो इसे हमें क्या लिखना था? फिगर्स में, क्योंकि वो फिगर्स में दिया गया था, इसलिए हमने उसे वर्ड्स में लिखा था। और इसमें हमें क्या दिया है? वर्ड्स में दिया है और हमें किसमें बनाना है? फिगर्स में कन्वर्ट करना है। तो आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ जैसे दिया गया है आपको एज it is वैसे ही लिखना है। तो यहाँ पे 120 क्या दिया है? रुपीज़ दिया है। तो मैंने भी वही किया, रुपीज़ यहाँ पे लिखा और 120 को लिख दिया रुपीज़ के साथ। फिर हमने पॉइंट लगाया क्योंकि हमें पैसे लिखना है, तो पॉइंट लगा के हम क्या लिख देंगे यहाँ पर? 85 लिख देंगे। तो जिससे ये 85 को हम क्या कहेंगे? पैसे कहेंगे। क्या कहेंगे? पैसे। अब ठीक इसी तरीके से हमें अपना सेकंड एग्जाम्पल भी सॉल्व करना है। अब यहाँ पे क्या दिया है? नाइन रुपीज़ और क्या दिया है? फाइव पैसे। तो क्या दिया है? नाइन रुपीज़ फाइव पैसे। तो आपको क्या करना है? पहले रुपीज़ यहाँ पे लिख लेना है। ये मैंने रुपीज़ लिख लिया और कितने रुपीज़ हैं? नाइन लिख लिया, पॉइंट लगा दिया। अभी यहाँ पे कितने पैसे हैं? फाइव पैसे हैं। मीन्स एक ही नंबर है, तो पहले आपको यहाँ पे ज़ीरो लगाना होगा, फिर फाइव लिखेंगे आप। तब हम इसे क्या कहेंगे? फाइव पैसे। आप डायरेक्ट फाइव नहीं लिख सकते, क्या लगाना है आपको? पहले ज़ीरो लगाना है। अगर यहाँ पे फिफ्टीन होता तो आप फिफ्टीन लिख देते, क्योंकि टू नंबर्स है। बट यहाँ पे फाइव पैसे दिए गए, इसलिए आप यहाँ पे क्या लगाएंगे? ज़ीरो, फिर फाइव लिखेंगे, तब आप इसको कह सकते हैं फाइव पैसे। अगर सिर्फ आप फाइव लिखेंगे तो इसको हम बाद में पढ़ेंगे फिफ्टी हो जाएगा, इसीलिए आपको क्या करना होगा, पहले यहाँ पे एक ज़ीरो लगाना होगा, उसके बाद आप फाइव लिखेंगे। फाइव को आप सिंगल नंबर नहीं लिख सकते, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे? रुपीज़ नाइन, फिर उसके बाद क्या लगा देंगे? पॉइंट ज़ीरो, फिर फाइव, मीन्स फाइव पैसे। तो नाइन रुपीज़ फाइव पैसे को हम फिगर में इस तरीके से लिखते हैं, ठीक है। अब हम अपना थर्ड एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे। यहाँ पे क्या दिया? नाइन्टी रुपीज़ टेन पैसे। तो क्या करना है? सेम इसी तरीके से करना है हमें इसे भी। तो पहले हम क्या लिखेंगे? रुपीज़, यहाँ पे क्या है? नाइन्टी, तो नाइन्टी यहाँ पे हम क्या लगा देंगे? पॉइंट, फिर हम पैसे लिखेंगे टेन। हो गया है ना इजी। क्या हमने लिखा? नाइन्टी रुपीज़ टेन पैसे को हमने फिगर में लिख दिया है rupees ninety point ten. Means ये जो पॉइंट के पहले वाला नंबर ये रुपीज़ हो गया और पॉइंट के बाद वाला जो नंबर है वो पैसे लिखेंगे हम उसे। अब यहाँ पे फोर्थ एग्जाम्पल में क्या लिखा है? सिर्फ ट्वेंटी पैसे। क्या लिखा है? सिर्फ ट्वेंटी पैसे। रुपीज़ यहाँ पर दिया है? नहीं दिया है, तो इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है, हम उसे पैसे में ही लिखेंगे। बट कैसे लिखेंगे वो मैं भी आपको बता रही हूँ।
तो हम कैसे लिखेंगे? पहले यहाँ पे लिखेंगे हम रुपीज़, बट रुपीज़ तो दिया नहीं है तो हम क्या लगा देंगे यहाँ पे? ज़ीरो। मीन्स रुपीज़ नहीं दिया, इसका मतलब हम ज़ीरो लिख देंगे। उसके बाद हम क्या लगाएंगे? पॉइंट, फिर हम यहाँ पे लिख देंगे ट्वेंटी पैसे। जैसे हमने अपने पिछले प्रीवियस वाले जो वीडियो में हमने लिखा था ना, वहाँ पे भी उसमें भी लिखा था rupees zero point fifty five पैसे दिया था, तो हमने क्या लगाया था वहाँ पे? सिर्फ फिफ्टी फाइव पैसे लिखे थे। ऐसे यहाँ पे ट्वेंटी पैसे दिया है तो हमें फिगर्स में लिखना है, तो हम कैसे लिखेंगे? रुपीज़ है नहीं हमारे पास यहाँ पर, तो हम ज़ीरो लगा देंगे और उसके बाद हम पॉइंट लगाएंगे, उसके बाद हम क्या लिख देंगे? ट्वेंटी। क्या लिख देंगे हम? ट्वेंटी। अब हम हमारा अपना fifth video, fifth example solve करेंगे। तो यहाँ पे क्या लिखा है? फाइव हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ और सिक्सटी फाइव पैसे। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे? Rupees fifty five hundred fifty point sixty five. तो हो गया five hundred fifty rupees sixty five पैसे। मीन्स पॉइंट के पहले वाला क्या नंबर हो गया? रुपीज़, और पॉइंट के बाद वाला नंबर क्या हो गया? पैसे। ऐसे ही एग्जाम्पल्स आपको वन बाय वन मिलेंगे और आपको क्या करना होगा, ऐसे ही सॉल्व करना होगा। फिर हम अपने सिक्स एग्जाम्पल पे आते हैं। यहाँ पे क्या लिखा है? सेवेंटी फाइव पैसे। तो आपको मैंने अभी एक एग्जाम्पल बताया है कैसे करना है। तो पहले हम रुपीज़ नहीं दिया है तो हम क्या लिखेंगे? Rupees zero point seventy five हो गया, है ना इजी। सिर्फ पैसे दिया गया होगा तो आपको ऐसे ही लिखना है, मतलब रुपीज़ नहीं दिया तो रुपीज़ में क्या लगा दोगे आप? ज़ीरो, उसके बाद पॉइंट लगाएंगे, उसके बाद हम क्या लिखेंगे? सेवेंटी फाइव, क्योंकि वो पैसे हैं। अब हम अपने सेवन एग्जाम्पल को भी ऐसे ही सॉल्व करेंगे। तो पहले यहाँ पे क्या लिख देंगे? रुपीज़, कितने रुपीज़ हैं? फिफ्टीन, और कितने पैसे हैं? फिफ्टीन। मीन्स रुपीज़ भी फिफ्टीन है और पैसे भी कितने हैं? फिफ्टीन, हमने लिख दिया। ऐसे ही हम अपने एट्थ एग्जाम्पल को भी सॉल्व करेंगे। पहले हम यहाँ पे रुपीज़ लिख देंगे। कितने हैं रुपीज़? एटी, और पैसे कितने हैं? एटी, हमने लिख दिया। याद रखना है रुपीज़ लिखा है तो मीन्स रुपीज़ क्या है? एटी, और पैसे क्या है? एटी, हमने वही लिखा। अब ठीक इसी तरीके से हम इसे भी सॉल्व करेंगे। क्या दिया है? वन हंड्रेड सिक्स रुपीज़ और कितने पैसे हैं? सिक्सटी पैसे। तो हम पहले क्या लिखेंगे? रुपीज़ लिखेंगे। वन हंड्रेड सिक्स रुपीज़ हो गए और कितने पैसे हैं? सिक्सटी। मीन्स पॉइंट लगा के हम क्या लगा देंगे? सिक्सटी। क्या लगा देंगे? सिक्सटी।
अब इसी तरीके से हम अपना आखिरी एग्जाम्पल भी सॉल्व करेंगे। क्या दिया यहाँ पे? ट्वेंटी रुपीज़ और कितने पैसे दिए हैं? फिफ्टी पैसे। जैसे हमने इसको किया वैसे हमें इसे भी करना है। ट्वेंटी रुपीज़ है तो हम क्या पहले लगाएंगे? रुपीज़, फिर लिखेंगे ट्वेंटी, फिर क्या लगाएंगे? पॉइंट, फिर उसके बाद क्या आ जाएगा? फिफ्टी पैसे। तो हम लिख लेंगे यहाँ पर रुपीज़ ट्वेंटी, फिर पॉइंट लगाएंगे, फिर हमें क्या लिखना है? फिफ्टी पैसे लिखना है। हमने लिख दिया है ना, इजी फिगर में इसे कन्वर्ट करना। तो याद रखना है, मैं एक, एक बार शॉर्ट, शॉर्टकट में आपको बता, समझा दे रही हूँ जिससे आप भूले नहीं। आपके सामने ऐसे ही एग्जाम्पल्स लिखे होंगे जब आपको फिगर्स में कन्वर्ट करना होगा, फिगर्स में लिखना होगा, not convert, लिखना होगा उसे। तो यहाँ पे क्या लिखा है? ट्वेंटी रुपीज़ फिफ्टी पैसे। यहाँ पे ऑलरेडी आपको लिखा हुआ है ऑलरेडी, बस आपको नंबर में लिखना है। यहाँ पे वर्ड्स में लिखा है, आपको नंबर्स में लिखना था। तो आपको क्या करना होगा? रुपीज़ आपको यहाँ पे पता है कि ट्वेंटी क्या है, रुपीज़ है, तो हम यहाँ पे रुपीज़ बना देंगे और ट्वेंटी लिख देंगे। फिर उसके बाद फिफ्टी पैसे लिखना है तो हम पॉइंट लगा देंगे और फिफ्टी लिख देंगे। ऐसे ही हमने इसे भी सॉल्व किया था। ऐसे ही आपके सामने एग्जाम्पल्स आएंगे और आपको ऐसे ही सॉल्व करना है। Thank you and have a nice day.